एक बार सभी मित्रों का फिर से स्वागत है साथियों 10 मिनट शो में आप लोग बात करने जा रहे हैं राजस्थान की ऋतु है साथियों। एक घंटे क्लास है, मात्र हम लोग उसे 10 मिनट में लेके आएंगे और मैं उम्मीद करूंगा कि मेरी बात को ध्यान से सुनेंगे आप लोग। ध्यान से सुनना है, आप लोगों को याद करने की कोशिश मत करना, जो मैं बोलूंगा उस प्रकार से बोलूंगा मैं, जो अपने आप आपके दिमाग में छापता हुआ चले जाऊंगा, आपको ज्यादा दिमाग नहीं लगाना, मेरी बात को समझना है। मैंने आपको शुरुआत में ही तीन बातें बताई थी जब मैंने जलवायु की बात की थी आप लोगों से दस मिनट शो में पहली क्लास की जलवायु संबंधित। वहां मित्रों मैंने आपसे ये कहा था कि भाई देखिए ऐसा है कि अब एक होता है मौसम जो घंटे दो घंटे तीन घंटे परिवर्तन होता है, एक होती है ऋतु जो कि चार पांच महीने में परिवर्तन होती है, एक जलवायु होती है जो लंबे तीस चालीस वर्ष का जो औसत होता है वायुदाब का, तापमान का, वर्षा का, इन सब का हम लोग उसे जलवायु कहते हैं। तो हम लोग ऋतु की बात करें, साधारणतः हम ऋतुओं को तीन भागों में बांटते हैं साथियों। एक महीने ऋतु होती है हमारी, हम लोग बात करें तो आप लोगों की ग्रीष्म ऋतु जो कि आप लोगों के मार्च के महीने में शुरू होता है और मार्च से मध्य जून तक चलती है। और मध्य जून के बाद में आपको पता है मानसून आ जाता है, पंद्रह जून के आसपास मानसून का हम लोग आगमन मानते हैं। तो पंद्रह जून का जो समय होता है वहां से आप लोग मध्य जून कह दीजिए, आप लोग मध्य जून से सितंबर तक आप लोगों के वर्षा ऋतु चलती है और सितंबर से कह दीजिए अक्टूबर, अक्टूबर से आप लोगों के फरवरी महीने तक वह आप लोगों के वहां क्या चलती है, शीत ऋतु चलती है। इन तीन ऋतुओं की बात करूंगा, बहुत शॉर्ट में बात करूंगा, मैटर शॉर्ट नहीं करूंगा, समझाने का तरीका बिल्कुल शॉर्ट करूंगा। देखिए साथियों, हमारे पास में जो मध्य जून तक होता है, ग्रीष्म ऋतु की बात करें तो आप लोगों के जो सूर्य है आपको मालूम है उत्तरायण हो जाता है। आपको पता है, मैंने बहुत विस्तार से आपको बता रखा है कि दो गोलार्ध, यहां हम भारत और राजस्थान उत्तरी गोलार्ध में है तो सूर्य की सीधी किरणें पड़ती हैं कर्क रेखा पे। जब उत्तरायण होता है तो सूर्य कर्क रेखा पे चमकता है और कर्क रेखा राजस्थान के बिल्कुल दक्षिण से गुजरती है, आपको पता है, डूंगरपुर के चीखली को छूती हुई और बांसवाड़ा के कुशलगढ़ से गुजर जाती है, ये भी आप लोग ध्यान रखें। तो यहाँ जो समय हमारा राजस्थान वो राजस्थान तपेगा तो इस समय भीषण गर्मी होती है और भीषण गर्मी होगी तो हम लोग कहेंगे कि आप लोगों के जैसे कई स्थान तो ऐसे हैं जहां पचास डिग्री सेल्सियस तक तापमान पहुंच जाता है और बहुत भयंकर तापमान होता है, ध्यान रखना आप लोग। इस समय साथियों चलने वाली कुछ गर्म हवाएं होती है, जिसे आप लोग कहते हैं कई बार बीमार अरे गुरुजी लू लग गई, तो ध्यान रखना वो इस समय चलने वाली गर्म हवाओं को हम लोग किस शब्द से इंगित करते हैं, लू से करते हैं, ध्यान रखें। और वो शीतकाल में जो ठंडी हवाएं चलती है उसे हम लोग शीत लहर कहते हैं। दूसरी बात साथियों, जो वायु आपने कहा होगा गुरुजी भूत आगो, तो वायु के कुछ आप लोगों के स्थान जो भंवर होते हैं, मान लो एक निम्न वायुदाब का केंद्र बन गया बीच में, चारों तरफ उच्च वायुदाब, ऐसे वो घुटार ऐसे उसको उठा दिया मिट्टी को, अरे गुरुजी भूत आगो, या मैं तंबुआ मत गिर दीजिए गुरुजी, लूण मत गिर दीजिए, भूत खा जाओ, वो क्या है, भबूड़ा है, ध्यान रखें वायु का भंवर। यहाँ तेज आंधियां चलती हैं इस ऋतु में, और ये ध्यान रखें आप लोग जो आंधियां सबसे ज्यादा रहती है वो साथियों उत्तरी राजस्थान में रहती है, क्योंकि वनस्पति की कमी है। उत्तरी राजस्थान में गंगानगर में देखेंगे तो आप लोग सत्ताईस दिन आंधियां चलती हैं, हनुमानगढ़ में चौबीस दिन चलती हैं, और यहाँ कोटा पड़ेगा, कोटा में आपके पांच दिन, झालावाड़ में तीन दिन। कुल मिला के इधर चलेंगे तो जो आंधियां हैं, आंधियों की जो संख्या है वो संख्या क्या होती चली जाएगी, कम होती चली जाएगी। इधर जाएंगे संख्या बढ़ती चली जाएगी। मेरी बात को सुनना है बहुत अच्छी तरीके से, हम पॉइंट टू पॉइंट बात कर रहे हैं, नोट्स हमारे पॉइंट टू पॉइंट है, जा के आप लोग देख सकते हो राजस्थान के मोबाइल ऐप पे फ्री मटेरियल में। ठीक है, अब बात करते हैं साथियों हम लोग ग्रीष्म ऋतु, वर्षा ऋतु। अब वर्षा ऋतु में क्या होता है वो ध्यान रखें आप लोग। मैंने आपको पहले ही कहा था कि अभी हमारे ग्रीष्म ऋतु का समय निकला है, तो ग्रीष्म ऋतु समय निकला है तो मैंने एक वायुदाब शब्द आपसे पहले भी कहा है बार बार कि ये जो हमारा थार का मरुस्थल है ये आप लोगों के बिल्कुल शुष्क हो गया, हो गया ना, बिल्कुल शुष्क हो गया, यहाँ पे तप रहा है पूरी तरीके से, और जहां शुष्क होगा आर्द्रता कम होगी, वहां हमारे पास क्या होगा, निम्न वायुदाब होगा। राजस्थान में साथियों जो निम्न वायुदाब का जो केंद्र होता है, पूरे भारत में सबसे ज्यादा निम्न वायुदाब केंद्र बनता है, वो हमारा थार का मरुस्थल बनता है। तो थार का मरुस्थल जब निम्न वायुदाब का केंद्र बनेगा तो आपने एक नियम पढ़ रखा है कि भाई हमेशा जो पवनें हैं वो पवनें उच्च वायुदाब से निम्न वायुदाब तरफ चलती है। समुद्र इस समय ठंडा होते हैं, धरातल इसलिए गर्म होते हैं इस समय, तो इसलिए समुद्रों से धरातल की ओर पवनें चलती हैं और वो मानसून लेके आ जाती हैं। क्या कहा, वो मानसून लेके आ जाती हैं। वो होता है हमारे मानसून। धीरे धीरे आप लोगों के जब ये परिवर्तन होने लगेगा, समुद्र धीरे धीरे आप लोग गर्म होने लगेंगे, गर्म होने लगे, सर्दियों में समुद्र गर्म होते हैं, गर्म होने लगेंगे तो वापिस आप लोग धरातल से वापिस पवने मुड़ना शुरू हो जाएंगे, उसे हम मानसून का प्रत्यावर्तन काल कहते हैं, जो कि अक्टूबर नवंबर के महीने में होता है। क्लियर? तो हम लोग बात करेंगे कि सर ये जो थार का मरुस्थल है ना, वो थार का मरुस्थल हमारा बिल्कुल निम्न वायु दाब का केंद्र होता है। ठीक है, तापमान अधिक होता है, तापमान बढ़ने के कारण वायुदाब कम हो जाता है और आर्द्रता बढ़ने पर वायुदाब बढ़ जाता है। तो राज्य का मरुस्थलीय भाग है, भारत का न्यून वायुदाब का केंद्र बन जाता है। इसके विपरीत हिंद महासागर, बंगाल खाड़ी, अरब सागर में जल के भंडार ठंडे हो जाते हैं और तापमान कम रहता है। इस स्थिति में समुद्री भाग में वायुदाब उच्च हो जाता है और हमेशा उच्च वायुदाब के क्षेत्रों से निम्न वायुदाब के केंद्र की ओर पवनें चलती है और मानसून लेके आ जाती है। ठीक है, ये ध्यान रखें आप लोग। आगे बात करते हैं मित्रों, हमारा जो राजस्थान है, राजस्थान मानसून की दोनों शाखाओं से वर्षा प्राप्त करता है। मैंने आपको बहुत विस्तार से इस बात को बताया था पहले भी, यहां हम लोग बताएंगे थोड़ा लंबा हो जाएगा, फिर मैं बता दूं। देखिए इस दिशा में जो हम लोग बात करेंगे, यहां हमारे पास में अरब सागर है मित्रों, इधर क्या है, अरब सागर है। ये जो अरब सागर मानसून है, अरब सागर इधर है और बंगाल खाड़ी इधर है। हमारे सबसे नजदीक जो समुद्री भाग है वो अरब सागर है। अरब सागर लगभग 400 किलोमीटर है और इसके एक भाग है कच्छ के, आपके कच्छ की खाड़ी, कच्छ की खाड़ी और खंबाती खाड़ी। कच्छ की खाड़ी और खंबाती खाड़ी दो भाग है, इसके पहले बताया मैंने आप लोगों को। कच्छ की खाड़ी लगभग 225 किलोमीटर दूर है राजस्थान से और ये खंबाती खाड़ी 275 किलोमीटर दूर है और कुल मिला के राजस्थान से अरब सागर 400 किलोमीटर दूर है, सबसे नजदीक है। और ये थार का मरुस्थल है, ये आप लोगों के न्यून वायुदाब का केंद्र बन गया।
अब मानसून को आकर्षित कर रहा है, लेकिन आपको मालूम है यहाँ अरावली पर्वतमाला है, तो अरब सागरीय जो मानसून है वो अरब सागरीय मानसून इसके समानांतर निकल जाता है यहाँ से, इस तरीके से वर्षा नहीं करता। राजस्थान में वर्षा होने का कम कारण यही है कि ये जो थार का मरुस्थल है ये अरावली पर्वतमाला के सम, सॉरी अरब सागरीय मानसून है, ये अरावली पर्वतमाला के समानांतर गुजर जाता है बिना किसी रोक टोक के। <coughs> माफी चाहूंगा, ठीक है, ये ध्यान रखें आप लोग। <coughs> तो मानसून हमारे अरब सागरीय मानसून सबसे पहले आएगा और बंगाल खाड़ी का जो मानसून है वो यहां जाएगा, बहुत दूर पड़ता है, पूर्वांचल की पहाड़ियों में करेगा और उधर वहां आपके वर्षा करने के बाद फिर भी मरुस्थल खींच रहा है, निम्न वायुदाब के अंदर है, फिर इस तरीके से मानसून आएगा। तो हमारे यहां से इधर से प्रवेश करेगा, तो अरब सागरीय मानसून से वर्षा प्राप्त करते हैं हम, बंगाली खाड़ी के मानसून से वर्षा प्राप्त करते हैं। इन दोनों मानसूनों को दक्षिणी पश्चिमी मानसून कहते हैं, जो आगे हिंद महासागर से आगे विभाजित हो जाता है। अब ये साथियों ध्यान रखें आप लोग, ये अरब सागरीय मानसून से हम कम वर्षा कर, प्राप्त करते हैं, सर्वाधिक वर्षा बंगाली खाड़ी से मानसून प्राप्त करते हैं। लगभग नब्बे प्रतिशत वर्षा बंगाली खाड़ी से मिलता है हम लोगों को, और अरब सागर से हमें लगभग बहुत कम वर्षा मिलती है। जो लौटता हुआ मानसून वापस लौटेगा उससे नब्बे आपको दस प्रतिशत के आसपास वर्षा में उससे मिल जाती है। अब ये राजस्थान का दक्षिणी भाग एक ऐसा भाग है जो आपकी दोनों शाखाओं से वर्षा प्राप्त करता है, अरब सागर से प्राप्त करता है और बंगाल खाड़ी से प्राप्त करता है। ये ध्यान रखें आप लोग। और ये हाड़ौती का प्रदेश सर्वाधिक वर्षा, यही तो कारण है इस इलाके में, और इस इलाके में वर्षा कम है। मैंने आपको शुरुआत में बताया, यहाँ बात नहीं करूंगा कि सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान इलाका सब देखिए आप लोग। इस इलाके में वर्षा वाला जिला आपका संभाग सब आएगा। हाँ, ये अलग बात है कि भाई सर्वाधिक आप लोगों के वर्षा वाला स्थान माउंट आबू यहाँ आएगा, ये ध्यान रखें आप लोग। तो ये बात आप लोगों को मालूम होनी चाहिए पूरी तरीके से, ठीक है। अब देखिए आप लोग बात करेंगे यहाँ पे अरब सागरीय मानसून तीन शाखाओं में बढ़ जाता है, इसको छोड़िए हमारे नहीं काम का। मानसून का प्रत्यावर्तन काल, मैं भी आपसे कह रहा था कि भाई देखिए कि आपके सितंबर माह में वायुमंडल की दशाओं में परिवर्तन होना शुरू हो जाता है। इस समय देश में पश्चिम के ओर निम्न वायुदाब की स्थिति धीरे धीरे कमजोर होने लगती है, परिणाम स्वरूप हवाएं स्थल से समुद्र की ओर रुख करने लगती हैं। इस समय मानसून को वापस लौटना होता है। इस लौटते हुए मानसून से अक्टूबर नवंबर वर्षा होती है। इस स्थिति को मानसून का प्रत्यावर्तन काल कहते हैं, ध्यान रखें आप लोग। और इस समय दीपावली के आसपास आपने देखा होगा साथियों, दीपावली से पहले बहुत उमस होती है, कार्तिक का महीना होता है, हम लोग ये आपके बाजरा मक्का की फसल काटते हैं, उसमें उमस बहुत होती है। तो वो उमस है ना, उसे हम लोग कार्तिक माह की ऊष्मा कहेंगे। कार्तिक माह की क्या कहेंगे? ऊष्मा कहेंगे। तो कार्तिक माह की ऊष्मा ये कहलाए, ध्यान रखें आप लोग। दूसरी बात साथियों कि आप लोगों के यहाँ सर्दी भी दीपावली के आसपास शुरू हो जाती है, इसे गुलाबी सर्दी कहते हैं। अब हमारे पास चार पांच शब्दावली है। एक तो हमारे पास अनावृष्टि। अनावृष्टि का मतलब क्या होता है? वर्षा का नहीं होना। अतिवृष्टि मतलब वर्षा ज्यादा होना। खंडवृष्टि मतलब क्या होता है? एक ऐसा स्थान जहां वर्षा होती नहीं है और वर्षा नहीं वहां अचानक तेज वर्षा हो जाए, उसे हम लोग क्या कहते हैं? खंडवृष्टि कहते हैं। दोंगड़ा बहुत अच्छे शब्द है आप लोगों के एग्जाम दृष्टि से। मेरी बोलने की स्पीड बहुत तेज रहेगी क्योंकि हम लोग दस मिनट शो पढ़ रहे हैं, शॉर्ट में बात कर रहे हैं, हम लोग मैटर शॉर्ट नहीं कर रहे, बात हम पढ़ाने की स्पीड को हमने तेज कर रखा है, पढ़ाने का समझाने का तरीका हमने तेज कर रखा है।
अब सर दोंगड़ा, मानसून आने से पहले जो हल्की फुल्की वर्षा होती है, मानसून आएगा और मानसून आने से पहले जो हल्की फुल्की वर्षा होगी उसे हम दोंगड़ा कहते हैं, ध्यान रखें आप लोग। मानसून में विच्छेद, अब भाई वर्षा खूब हो रही है, एक महीना वर्षा चली और पंद्रह दिन का सूखा हो गया, तो गीले के दौर में सूखे की जो स्थिति है उसे हम मानसून का विच्छेद कहते हैं। आप नोट्स राजस्थान के ऐप में पढ़ सकते हो जाके फ्री मटेरियल में, और आप लोग ऑर्डर भी कर सकते हो। नंबर चल रहा है स्क्रीन पे, यहां से भी आप मैसेज कर सकते हो या आप लोग वहां से ऐप से ऑर्डर कर सकते हो। नोट्स क्या है आपके सामने, प्रत्यक्ष को प्रमाण की आवश्यकता नहीं है, आपको लगे बिल्कुल मार्केट से अलग है आप लोगों के तो बिल्कुल आप मंगवाइए इसे। वृष्टि छाया प्रदेश, भाई देखिए अधिक वर्षा है और अधिक वर्षा वाले भाग के साइड में कोई अगर कम भाग वाला हो जाए, जैसे खूब अरावली पर्वत प्रदेश कर रहा है लेकिन अरावली के साइड में आप पाली जालोर देखें वहां वर्षा नहीं होती, तो वृष्टि छाया प्रदेश कहलाएगा। आमर वर्षा कहला, ये छोड़ दीजिए। चक्रवात हो ही गया हमारे पास में। किसी निम्न वायुदाब केंद्र वाले स्थान को, जैसे मान लो निम्न वायुदाब केंद्र यहाँ है, निम्न वायुदाब केंद्र यहाँ है, चारों तरफ से उच्च वायुदाब उसे घेर लेगा और फिर वो इस तरीके से उठेगा, उसे हम लोग बबूले वगैरह कहते हैं, ध्यान रखना, ये आपका चक्रवात कहलाता है। ठीक है ना, भूत आ गया, भूत नहीं आया, ध्यान रखें आप लोग। आगे हम लोग बात करते हैं शीत ऋतु की। मित्रों शीत ऋतु में आप देखेंगे कि हमारे जो सूर्य था, मैंने आपको पहले बताया, जो कर्क रेखा पर चमक रहा था वो अब सीधी किरणें उसकी मकर रेखा पर पड़ रही है। तो सूर्य की जो आप लोगों के सीधापन है वो दक्षिणी गोलार्ध में, हम उत्तरी गोलार्ध में, हमारा तिरछापन है। तो हमारे पास तेज किरणें नहीं पड़ेंगी तो क्या पड़ेगी, सर्दी पड़ेगी, यही कारण है हमारे पास, समझ गए ना आप लोग। और जून के महीने में क्या हो रहा था, गर्मी पड़ रही थी क्योंकि हम कर्क रेखा की तरफ था सूर्य का मुख, ये ध्यान रखें आप लोग। तो अक्टूबर से फरवरी के मध्य होती है और इस ऋतु में समय सूर्य दक्षिणायन हो जाता है, अतः सूर्य की सीधी किरणें दक्षिणी गोलार्ध में पड़ती हैं, जबकि तिरछी किरणें उत्तरी गोलार्ध में पड़ती हैं। उत्तरी गोलार्ध में गर्मी की बजाय सर्दी होती है और सबसे सीधी किरणें डूंगरपुर बांसवाड़ा में पड़ती हैं और सबसे तिरछी किरणें गंगानगर में पड़ती है, ये भी ध्यान रखेंगे आप लोग। मित्रों यहाँ पे एक मावठ होती है जो भूमध्य सागर से पश्चिमी विक्षोभ से चक्रवाती पवनें आती हैं, उनसे शीतकाल में जो वर्षा होती है उन्हें हम लोग मावठ कहते हैं। रबी की फसल के लिए बहुत लाभदायक होते हैं और वो ध्यान रखें उन्हें सुनहरी बूंदों की वर्षा भी हम लोग कहते हैं। और इस समय जो शीत लहर आती है, हिमालय में बर्फबारी होती है और वो बर्फबारी से जो शीत लहर आती है वो ध्यान रखें उस बर्फीली हवा को हम लोग शीत लहर कहते हैं। और ठंडी हवा चलने से राजस्थान में कई भागों में जो बर्फ के गिरना या ऐसा कुछ आपका पालापन होता है उसे हम लोग पाला कहते हैं, समझ गए। ओलावृष्टि आप सभी जानते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। राज्य में ओलावृष्टि जयपुर जिले में सर्वाधिक होती है पूरे राजस्थान में। तो यहाँ आप लोगों के समताप रेखा है, मैंने आपको पहले बताया, ठीक है, बिल्कुल मैंने पहले बताया आप लोगों को, यहाँ आपको पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, मैंने पहले बता रखा है, डेट थोड़ा छोड़ दीजिए। ये आपके राजस्थान के जलवायु प्रदेश एक नजर में है जो हम लोग आगे बात करेंगे। ये सामान्य जलवायु, ये कोपेन का वर्गीकरण है, थार्नथ्वेट का वर्गीकरण है, ये ट्रावर्थ का वर्गीकरण है। तो आप लगातार जुड़े रहिए हमारे साथ, हम बिल्कुल आप लोगों की जितना होगा मदद करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करें, क्लास पसंद आए तो बिल्कुल लाइक और शेयर करके हमारा हौसला बढ़ाएं। धन्यवाद, राम राम साहब।